आरएलवी प्रोजेक्ट इसरो का एक महत्वपूर्ण प्रोग्राम है, जो अंतरिक्ष में मानव उपस्थिति की भारत की महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के लिए आवश्यक तकनीक उपलब्ध कराता है। रियूजेबल लॉन्च व्हीकल से इसरो को स्पेस में लो कॉस्ट एक्सेस मिलेगा, यानी स्पेस में ट्रैवल करना सस्ता हो जाएगा। इस सैटेलाइट से प्रोजेक्ट लॉन्चिंग सस्ती होगी, क्योंकि इसे दोबारा प्रयोग में लाया जा सकेगा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने अपने reusable launch vehicle L E X शून्य तीन R L V L E X शून्य तीन पुष्पक की लगातार तीसरी बार सफल लैंडिंग कराकर बड़ी सफलता हासिल की है। रियूजेबल लॉन्च व्हीकल को लैंड कराने में सफलता हासिल करने के बाद अब इसरो के लिए पुष्पक का ऑर्बिटल री एंट्री टेस्ट करने का रास्ता साफ हो गया है। इसरो ने रविवार को एक बयान में कहा कि पुष्पक ने चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों में उन्नत स्वायत्त क्षमताओं का प्रदर्शन करते हुए एक सटीक हॉरिजॉन्टल लैंडिंग को अंजाम दिया। ये परीक्षण बेंगलुरु से लगभग 220 किलोमीटर दूर चित्रदुर्ग जिले के चल्लकेरे में एरोनॉटिकल टेस्ट रेंज एटीआर में आयोजित किया गया था। पुष्पक को इंडियन एयरफोर्स के चिनूक हेलीकॉप्टर से 4.5 किलोमीटर की ऊंचाई तक ले जाया गया और रनवे पर ऑटोनॉमस लैंडिंग के लिए छोड़ा गया। दूसरे एक्सपेरिमेंट के दौरान पुष्पक को 150 मीटर की क्रॉस रेंज से छोड़ा गया था। इस बार क्रॉस रेंज बढ़ाकर 500 मीटर कर दिया गया था। जब पुष्पक को हेलीकॉप्टर से छोड़ा गया था, उस वक्त उसकी लैंडिंग वेलोसिटी 320 किलोमीटर प्रति घंटा से ज़्यादा थी। ब्रेक पैराशूट की मदद से टचडाउन के लिए इसकी वेलोसिटी को घटाकर 100 किलोमीटर प्रति घंटा तक लाया गया। आरएलवी प्रोजेक्ट इसरो का एक महत्वपूर्ण प्रोग्राम है, जो अंतरिक्ष में मानव उपस्थिति की भारत की महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के लिए आवश्यक तकनीक उपलब्ध कराता है। रियूजेबल लॉन्च व्हीकल से इसरो को स्पेस में लो कॉस्ट एक्सेस मिलेगा, यानी स्पेस में ट्रैवल करना सस्ता हो जाएगा। इस सैटेलाइट से प्रोजेक्ट लॉन्चिंग सस्ती होगी, क्योंकि इसे दोबारा प्रयोग में लाया जा सकेगा। पृथ्वी की कक्षा में घूम रही किसी सैटेलाइट में अगर खराबी आती है तो इस लॉन्च व्हीकल की मदद से उसको नष्ट करने की बजाय रिपेयर किया जा सकेगा। इसके अलावा जीरो ग्रेविटी में बायोलॉजी और फार्मा से जुड़े रिसर्च करना आसान हो जाएगा। पहला लैंडिंग एक्सपेरिमेंट 2 अप्रैल 2023 और दूसरा 22 मार्च 2024 को किया गया था। यह अंतिम लैंडिंग एक्सपेरिमेंट था जो सफल रहा। अब इसरो इस लॉन्च व्हीकल का ऑर्बिटल री एंट्री टेस्ट करेगा। इस टेक्नोलॉजी से रॉकेट लॉन्चिंग सस्ती होगी और अंतरिक्ष में उपकरण पहुंचाने में कम लागत आएगी। लॉन्च व्हीकल के दो हिस्से होते हैं, पहला रॉकेट और दूसरा उस पर लगा स्पेसक्राफ्ट या सैटेलाइट जिसे पृथ्वी की कक्षा या अंतरिक्ष में प्रक्षेपित करना होता है।
रॉकेट का काम स्पेसक्राफ्ट या सैटेलाइट को अंतरिक्ष या अर्थ ऑर्बिट में पहुंचाना होता है। अभी इसरो प्रक्षेपण के बाद रॉकेट या लॉन्च व्हीकल को समुद्र में गिरा देता है, यानी इसका दोबारा इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। लेकिन रियूजेबल टेक्नोलॉजी की मदद से रॉकेट को दोबारा इस्तेमाल किया जा सकता है, जिस पर इसको काम कर रहा है। एलन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स पहले ही इस तकनीक को हासिल कर चुकी है। रियूजेबल लॉन्च व्हीकल के पीछे का आइडिया स्पेसक्राफ्ट को लॉन्च करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले रॉकेट बूस्टर को रिकवर करना है, ताकि फ्यूल भरने के बाद इनका फिर से इस्तेमाल किया जा सके। हालांकि इसरो का reusable launch vehicle RLV SpaceX से अलग होगा। स्पेस एक्स की रियूजेबल टेक्नोलॉजी रॉकेट के निचले हिस्से को बचाता है, जबकि इसरो की तकनीक रॉकेट के ऊपरी हिस्से को बचाएगा जो ज़्यादा जटिल होता है। इसे रिकवर करने से ज़्यादा पैसों की बचत होगी। ये सैटेलाइट को स्पेस में छोड़ने के बाद वापस लौट आएगा। इसरो ने रियूजेबल लॉन्च व्हीकल का लैंडिंग एक्सपेरिमेंट यानी लेक्स पूरा कर लिया है। अब आने वाले दिनों में return to flight experiment REX और स्क्रैमजेट प्रपल्शन एक्सपेरिमेंट स्पेक्स को अंजाम दिया जाएगा। विशेषज्ञों की माने तो इसरो का रियूजेबल लॉन्च व्हीकल 2030 से पहले उड़ान भरने के लिए तैयार होगा। ये लॉन्च व्हीकल पृथ्वी की निचली कक्षा में 10,000 किलोग्राम से ज़्यादा वजन ले जाने में सक्षम होगा।